हेलो एवरीवन, वेलकम. आज का हमारा टॉपिक है tense. बहुत लोगों के लिए tense होता है और बहुतों के लिए टेंशन भी होता है। मैं आपसे ये प्रॉमिस करती हूँ कि मैं आपकी ये टेंशन जड़ से ख़त्म कर दूंगी, बट आपको भी ये प्रॉमिस करना होगा कि आप ये वीडियो एंड तक देखेंगे और आपको मैं बीच-बीच में प्रैक्टिस क्वेश्चन देती रहूँगी ताकि आप उसे प्रैक्टिस करते रहें और उसका आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। तो चलिए पेन और कॉपी लेकर रेडी हो जाइए। So let's start the video. Tense. Tense का हिंदी मीनिंग क्या होता है? काल। तो सबसे पहले हम देखते हैं tense कितने प्रकार के होते हैं। tense होते हैं तीन प्रकार के, ठीक है। तो सबसे पहला होता है present tense, then past tense and future tense. और इन सभी tense के चार प्रकार और होते हैं। पहला होता है indefinite, then continuous, then perfect and then last में परफेक्ट कंटिन्यूअस। जैसे कि present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense and present perfect continuous tense. वैसे ही सेम past के भी होते हैं, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense and past perfect continuous tense. Same इसी प्रकार future के भी होते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को कुछ नोट देना चाहती हूँ, जिसका चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप उसे कॉपी में नोट करके लिख सकते हैं। तो देखिए, अगर किसी सेंटेंस में आपको ही, सी, इट या फिर किसी का नाम दिख जाए तो वहां पर आप क्या लगा सकते हैं हेल्पिंग वर्ब के रूप में? Is, was, has and does. इन सभी का यूज आप कर सकते हैं। बट अगर ही, सी, इट और किसी के नाम के अलावा कोई और सब्जेक्ट आपको दिख जाए तो वहां पर आप आर, वेर, हैव और डू का यूज करेंगे। एंड अगर किसी सेंटेंस में हैड, डिड और विल का यूज करना हो तो वहां तो वो किसी भी सब्जेक्ट के साथ फिट हो सकता है, जैसे कि he, she, it, name, I, we, you, they, किसी के साथ भी वे फिट हो सकता है। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं present tense से। Present tense में सबसे पहले हम देखने वाले हैं Present Indefinite Tense, जिसकी पहचान होती है ता है, ती है, ते है। अगर आपको किसी वीडियो के लास्ट में ता है, ती है, ते है दिख जाए तो आप समझ जाइए कि वो Present Indefinite Tense की बात कही गई है। तो इस प्रकार के tenses में हम किस वर्ब का यूज करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। इस प्रकार के tenses में हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं और अगर सेंटेंस में ही, सी, इट या फिर किसी का नाम दिख जाए तो वहां पर वर्ब के साथ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ मुझे एस या फिर ई एस जोड़ना पड़ेगा। एंड मेन वर्ब के रूप में यूज करेंगी वर्ब की फोर्थ फॉर्म का, जिसका मीनिंग होता है अगर आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ देते हैं तो वो वर्ब का फोर्थ फॉर्म बन जाता है। अगला है Present Perfect Tense, जिसकी पहचान होती है चुका है, लिया है, दिया है, ली है, दी है। इस प्रकार के सेंटेंसेस में हम हैव और हैज में से किसी एक का यूज हेल्पिंग वर्ब के रूप में करेंगे एंड वर्ब का थर्ड फॉर्म का रूप हम करेंगे मेन वर्ब के रूप में। अगला आता है Present Perfect Continuous Tense, जिसकी पहचान होती है से रहा है, से रही है।
इस प्रकार के tenses में हम हैज़ बीन का यूज करेंगे या फिर हैव बीन का यूज करेंगे और मेन वर्ब के रूप में वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज करेंगे, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाएंगे। एंड देन लास्ट में सिंस और फोर में से किसी एक का यूज करना होगा, क्योंकि यहाँ पे मुझे किसी काल की बात कही होगी, जैसे कि सुबह से, शाम से, दोपहर से, दो साल से, दो महीने से, तो यहाँ पर मुझे सिंस और फोर में से किसी एक का यूज करना पड़ेगा। तो ये था हमारा present tense का इंट्रोडक्शन, जो कि बहुत ही ब्रीफ था। अब मैं आपको डीपली इसे बताऊंगी। Present tense को कितने तरीके से हम बना सकते हैं वो देखते हैं। Present Indefinite Tense को हम कितने तरीके से बना सकते हैं वो देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं सिंपल tense में बना सकते हैं, उसके बाद आता है नेगेटिव tense बना सकते हैं। जैसे कि अगर किसी सेंटेंस में ना नहीं का यूज किया जाता है तो वो नेगेटिव हो जाता है। अगर किसी सेंटेंस में कोई ऐसा बात कही गई है जिसका आंसर आप नो या यस में दे सकते हैं तो वो हो जाता है इंट्रोगेटिव सेंटेंस। और लास्ट होता है नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस, मतलब कोई ऐसा क्वेश्चन जिसका आंसर आपको नो में देना हो तो वो हो जाता है नेगेटिव इंट्रोगेटिव सेंटेंस। और लास्ट एक और आता है डब्ल्यू एच वर्ड, जो कि मैं आपको बताऊंगी आगे प्रैक्टिस करते हुए। यहाँ पर एक और चार्ट दी गई है जिसको आप जरूर नोट कर लें ताकि आपको प्रैक्टिस करने में आपको काफ़ी सुविधा हो। देखिए मैंने इसे काफ़ी पार्ट पार्ट में इसका डिवाइड किया है। जैसे कि अगर आप present tense के इनडेफिनिट tense में जाते हैं तो वहाँ पे आप हेल्पिंग वर्ब के रूप में डू डज का यूज़ करेंगे। अगर आप past में जाते हैं इंडेफिनिट के तो वहाँ पे डिड का यूज़ करेंगे। अगर आप future में जाते हैं तो विल का यूज़ करेंगे इनडेफिनिट tense में। बट अगर आप present tense के कंटिन्यूअस में जाते हैं तो वहाँ पर एम एस आर का यूज़ करेंगे, past के कंटिन्यूअस में वॉज वेर का यूज़ करेंगे एंड future के कंटिन्यूअस में विल बी का यूज़ करेंगे। वैसे ही अगर आप present tense के परफेक्ट में जाते हैं, मतलब present perfect में जाते हैं तो हैव हैज़ का यूज़ करेंगे, past perfect में जाते हैं तो हैड का यूज़। तो आप इस चार्ट को कॉपी कर लें या फिर इसके स्क्रीनशॉट ले लें। तो पहला tense मैंने आपको क्या बताया था, Present Indefinite Tense, और उसकी पहचान मैंने क्या बताई थी, उस सेंटेंस में हमेशा ही लास्ट में ता है, ती है या फिर ते है रहेंगे। इस प्रकार के सेंटेंस का स्ट्रक्चर मैंने क्या बताया था, सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट तो रहेगा ही, वो तो मुझे पता है, स्टार्ट में सब्जेक्ट एंड लास्ट में ऑब्जेक्ट रहता है, बट बीच में मुझे एक वर्ब लगाना है, तो वो वर्ब क्या होगा, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। बट अगर ही, सी, इट और किसी का नाम रहे तो फर्स्ट फॉर्म में हमेशा ही एस और ई एस को लगाया जाता है। इसका एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल है वह जाता है। देखिए इस सेंटेंस में लास्ट में मुझे दिख रहा है ता है, और मैंने बताया था ता है ती है अगर रहेगा तो वो Present Indefinite Tense हो जाता है, मतलब Present Indefinite Tense है तो यहाँ पर स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए, लास्ट में ऑब्जेक्ट आनी चाहिए अगर सेंटेंस में होगी तो। तो देखिए वह जाता है, वह के लिए हम क्या यूज करेंगे, ही। और मैंने आपको बताया था जब भी ही, सी, इट या फिर किसी का नाम रहे तो वहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ एस और ई एस लगाते हैं। तो देखिए वह जाता है, वह के लिए ही लगाया है मैंने, एंड जाता है, जाना का इंग्लिश होता है गो, और इसका लास्ट में ओ से खत्म होता है तो यहाँ पे ई एस लगेगा, मतलब ही गोज।
तो वह जाता को है को हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? ही गोज। नेक्स्ट सेंटेंस है मैं खेलता हूँ। मैं खेलता हूँ तो लास्ट में क्या आया? ता हूँ, तो ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का tense है। और इसका इंग्लिश क्या बनेगी? मैं के लिए आई का यूज हुआ है और खेलना का इंग्लिश तो सभी को पता है प्ले होता है, तो इसका हो जाएगा आई प्ले। नेक्स्ट है आप देखते हैं। आपको मैं बोलूंगी you, and देखना को इंग्लिश में क्या कहा जाता है? वॉच। You watch. देखिए यहाँ पर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज किया गया है, ठीक है। अगला आता है हम पढ़ते हैं। हम के लिए क्या यूज होता है? वी। और पढ़ना का इंग्लिश क्या होता है? स्टडी। वी स्टडी, हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट tense है present continuous tense, जिसकी पहचान क्या होती है? रहा है, रही है एंड रहे हैं, ठीक है। और इसका मैंने स्ट्रक्चर क्या बताया था? Subject plus am is are में से किसी एक का यूज और वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज। मतलब वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में अगर आप आईएनजी लगा देते हैं तो वो वर्ब का फोर्थ फॉर्म बन जाता है। तो चलिए इसे भी एक सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। जैसे कि अगर आपको बोलना है सीता गाना गा रही है, तो इसे आप इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सीता। सबसे पहले सब्जेक्ट क्या है? सीता। उसके बाद एम इज आर में से किसी एक का यूज। और मैंने आपको स्टार्टिंग में स्क्रीनशॉट लेने के लिए कहा है कि किसी का नाम के साथ हमेशा ही इज का यूज करेंगे, ठीक है। तो सीता एक सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो यहाँ पर सिंगुलर के साथ इज आता है। बट अगर यहाँ पे सीता, राम, मोहन सब बहुत सारे नाम होते तो वहाँ पे मैं आर का यूज करती, और यहाँ पे वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज करना है। तो देखिए गाना को इंग्लिश में बोलते हैं सिंग, और उसमें आईएनजी लगा देंगे तो वो वर्ब का फोर्थ फॉर्म बन जाएगा। और यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी दिया हुआ है गाना, तो मतलब गाना को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अ सॉन्ग। तो हमारा इंग्लिश सेंटेंस क्या बनकर तैयार होता है? Sita is singing a song. Next sentence है वह जा रहा है। वह जा रहा है लास्ट में रहा है, तो मतलब ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस का tense हो गया। तो मुझे सेम स्ट्रक्चर फॉलो करना पड़ेगा, सब्जेक्ट एम इज आर में से किसी का यूज और लास्ट में वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज। देखिए सब्जेक्ट मेरा यहाँ पे क्या है? वह। वह को हम क्या बोलते हैं? ही। एम इज आर में से किसी एक का यूज, तो यहाँ पर ही के साथ इज का यूज होगा क्योंकि ये थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट है। थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा ही इज का यूज होता है। एंड देन लास्ट में आ जाता है वर्ब का फोर्थ फॉर्म। तो मेरा जाना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? जाना को गो बोलेंगे, और गो का फोर्थ फॉर्म हो जाता है गोइंग। तो ही इज गोइंग मेरा बन जाता है वह जा रहा है। नेक्स्ट सेंटेंस है वैसे ही मैं खेल रहा हूँ, तो ये रहा है रही हूँ वाला सेंटेंस है, प्रेजेंट continuous tense का सेंटेंस है। तो यहाँ पर मैं खेल रहा हूँ को आई एम प्लेइंग, देखिए सब्जेक्ट मैंने लिखा है, उसके बाद एम इज आर में से किसी एक का यूज, एम का यूज हमेशा ही आई के साथ करते हैं, एम का यूज और किसी के साथ नहीं होता है, सिर्फ और सिर्फ आई के साथ होता है। और यहाँ पे खेलना का फोर्थ फॉर्म प्लेइंग होता है, तो आई एम प्लेइंग का मतलब होता है मैं खेल रहा हूँ। नेक्स्ट आता है आप देख रहे हैं। आप देख रहे हैं, रहा है रही है, मतलब ये प्रेजेंट continuous tense हो गया। तो आपको यहाँ पर इंग्लिश में आप क्या बोलेंगे?
You are watching, आप देख रहे हैं, इसको हम बोलेंगे यू आर वॉचिंग. तो चलिए present tense के अगले फॉर्म को देखते हैं, मतलब present perfect tense को देखते हैं। उसकी पहचान क्या होती है? उसकी पहचान होती है चुका है, ली है या फिर लिया है। ये सेंटेंस के लास्ट में देखते ही हम समझ जाएंगे कि वो present perfect tense है। और इस प्रकार के tenses का स्ट्रक्चर मैंने क्या बताया था, सब्जेक्ट के साथ हैव हैज में से किसी एक का यूज और वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज, एंड लास्ट में अगर ऑब्जेक्ट रहा तो ऑब्जेक्ट लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर एक सेंटेंस मैंने लिया है, राम खा चुका है। चुका है, चुकी है, मतलब ये present perfect tense है। तो मुझे यहाँ पर सब्जेक्ट के साथ हैव हैज में से किसी एक का यूज करना है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना है। तो देखिए सेंटेंस में यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, राम। तो राम मेरा सब्जेक्ट है तो मैंने लिखा राम। उसके बाद हैव हैज में से किसी एक का use. Third person singular subject के साथ हमेशा ही हैज का यूज किया जाता है। तो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट क्या क्या होता है देखिए, थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होता है ही, सी और किसी का नाम, बट वो नाम सिंगल व्यक्ति का होना चाहिए, तभी वो थर्ड पर्सन सिंगुलर सब्जेक्ट होता है। और एक आता है इट, हमेशा ही इसके साथ हैज का यूज किया जाता है। नोट करके रख ले, ही, सी, इट और किसी के नाम के साथ हमेशा ही हैज का यूज करेंगे। और ये present perfect tense है, इसलिए यहाँ पे वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। तो चलिए सेंटेंस बनाते हैं। राम खा चुका है, तो उसे हम इंग्लिश में बोलेंगे राम हैज इटन। ईट का थर्ड फॉर्म होता है इटन। मैंने इससे पहले एक वर्ब वाली वीडियो डाली थी, मैंने उसमें वर्ब के तीनों फॉर्म को बताया था, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड तीनों फॉर्म को उसमें मैंने कवर किया है और सारे वर्ब को कवर किया गया है। आप चाहें तो वो वीडियो जाकर विजिट कर सकते हैं, वहां पर मैंने वर्ब के तीनों फॉर्म को अच्छे से बताया है और ट्रिक के साथ बताया है ताकि आपको याद हो जाए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सेंटेंस है वह जा चुका है। तो देखिए यहाँ पे सेंटेंस में चुका है लिखा हुआ है, तो चुका है लिखा है मतलब ये present perfect tense है। तो मुझे स्ट्रक्चर फॉलो करके इसे बनाना पड़ेगा। तो सब्जेक्ट क्या है, वह। वह के लिए मैं क्या यूज करूंगी, ही। और ही के साथ हमेशा ही किसका यूज करते हैं, हैज का यूज करते हैं। तो ही हैज गोन मतलब वह जा चुका है। अगला सेंटेंस बताता है मैं खेल लिया हूँ। देखिए यहाँ पर लिया का यूज किया गया है, मैंने आपको बताया था ना लिया का यूज किया गया रहेगा तो वो हो जाता है present perfect tense. तो मैं खेल लिया हूँ, तो यहाँ पर आप present perfect tense के स्ट्रक्चर को फॉलो करेंगे। इसके स्ट्रक्चर को अगर आप फॉलो करते हैं तो कुछ इस प्रकार के सेंटेंस बनते हैं। I have played, I have played means मैं खेल लिया हूँ। अगला सेंटेंस जो है वह है आपने किताब ले ली है, तो यहाँ पर ली है का यूज किया गया है, तो ये present perfect tense हो जाता है। सेम स्ट्रक्चर को फॉलो करते हुए इसे भी मैं इंग्लिश में कन्वर्ट करूंगी। तो यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट यहाँ पे यू है। तो आपने किताब ले ली है, इसे इंग्लिश में बोलेंगे You have taken the book, you have taken the book. You यहाँ पर सब्जेक्ट है, हैव का यूज हेल्पिंग वर्ब के रूप में किया गया है, टेकन यहाँ पर वर्ब का थर्ड फॉर्म है एंड द बुक लास्ट में हो जाता है ऑब्जेक्ट। अगला पार्ट है present perfect continuous tense. इसकी पहचान क्या होती है? से रहा है, से रही है। इस प्रकार के सेंटेंसेस में हमेशा ही किसी न किसी समय की बात की रहेगी, जैसे कि सुबह से, शाम से, दो साल से, दो दिन से, दो महीने से। तो यहाँ पे बच्चे काफ़ी कंफ्यूज होते हैं कि सेंटेंस में सिंस लगाए या फिर फोर लगाए। देखिए, अगर टाइम फिक्स रहे तो वहाँ पर हमेशा ही सिंस का यूज़ करें, बट अगर टाइम फिक्स ना रहे तो वहाँ पर फोर का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल, जैसे कि मैं दो घंटे से पढ़ रहा हूँ, तो दो घंटे से पढ़ रहा, दो घंटा कब से, सुबह से या शाम से दो घंटा हुआ वो मुझे पता नहीं है। तो अगर मुझे पता नहीं है कब से दो घंटे पढ़ रहा हूँ तो वहां पर मुझे फोर का यूज करना पड़ेगा। लेकिन अगर सेंटेंस में बोला गया है कि सुबह से या फिर शाम से, तो यहाँ पर मुझे टाइम तो पता है कब का बात किया गया है, ये तो सुबह का ही बात किया गया है, सुबह कभी रात नहीं हो सकता है, रात कभी सुबह नहीं हो सकता है। तो ऐसे सेंटेंसेस में सिंस का यूज करेंगे। मैं आपको इससे सेंटेंस के थ्रू और भी ज़्यादा क्लियर करने की कोशिश करूंगी। चलिए देखते हैं। सबसे पहले स्ट्रक्चर देखते हैं। Present perfect continuous tense में कोई भी काम होता है और वो काम कंटिन्यूअस चलता रहता है, ये उसकी पहचान होती है। जैसे कि आज शाम से बादल गरज रहा है। देखिए, शाम से गरज रहा है और अभी तक गरज रहा है, ठीक है। तो देखिए, से रहा है मतलब ये present perfect continuous tense है और ये काम अभी तक चल रहा है, तो ये हो जाता है present perfect continuous tense. तो चलिए इसे हम कन्वर्ट करते हैं। तो इसमें सब्जेक्ट क्या है? बादल इसमें सब्जेक्ट हो जाता है, तो बादल को हम इंग्लिश में बोलते हैं द क्लाउड्स। द क्लाउड्स, उसके बाद मुझे लगाना है हैव और हैज में से किसी एक का यूज। तो क्लाउड्स जो है वो प्लूरल हो जाता है, प्लूरल के साथ हमेशा ही हैव का यूज करना है। हैव बीन का यूज करते हुए मैं आगे बढ़ूंगी तो मुझे वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगानी है, मतलब वर्ब के साथ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी जोड़ना है। तो यहाँ पे गरजना, गरजना को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? थंडर। और थंडर का फोर्थ फॉर्म क्या होता है? थंडरिंग, ठीक है। और उसके बाद मुझे सिंस और फोर में से किसी एक का यूज करना है। तो सिंस का यूज क्यों किया है मैंने? क्योंकि यहाँ पर मेरा टाइम फिक्स है, इवनिंग, इवनिंग हमेशा ही इवनिंग रहेगा, वो कभी भी नाइट या डे नहीं हो सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पर सिंस का यूज किया हुआ है। लेकिन अगर यहाँ पे लिखा रहता टू आवर से, मतलब दो घंटे से बारिश हो रही है, तब मैं यहाँ पर फोर टू आवर करती, क्योंकि दो घंटा कब से बताया जा रहा है वो मुझे नहीं पता है, ठीक है। आई होप कि आपकी ये डाउट क्लियर हो गई हो, सिंस और फोर का यूज कब करते हैं। तो देखिए ये सेंटेंस क्या बनता है, the clouds have been thundering since this evening. अगला जो सेंटेंस है, वह है नल दो घंटे से चल रहा है। देखिए, से चल रहा है मतलब ये Present perfect continuous tense है और इसमें जो काम चल रहा है वो अभी तक कंटिन्यू ही चल रहा है, मतलब ये Present perfect continuous tense है। तो इसे कैसे बनाएंगे? सबसे पहले मुझे सब्जेक्ट लिखना है। तो सब्जेक्ट इसमें क्या है? नल है। नल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? The tap. The tap singular है इसलिए हैज का यूज किया है। उसके बाद मुझे विन का यूज करना है, देन वर्ब का फोर्थ फॉर्म, मतलब चलना को इंग्लिश में रन बोलते हैं, तो यहाँ पे वर्ब का फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगा? रनिंग। उसके बाद फोर का यूज मैंने इसलिए किया है क्योंकि यहाँ पे टू आवर्स को बताया गया है और आवर्स कब से ये गिना जा रहा है मुझे वो पता नहीं है, इसलिए मैंने फोर टू आवर्स लिखा है। तो मेरा सेंटेंस क्या बनता है? The tap has been running for two hours. अगले tense की ओर बढ़ते हैं। अगला tense है past tense, मतलब ये भूतकाल की बात कही गई है, वो काम हो चुका होगा। तो सबसे पहला होता है Past Indefinite Tense, उसकी पहचान होती है ता था, ती थे, ते थे। ऐसे tenses में हमेशा वर्ब की सेकेंड फॉर्म का यूज करें। और मैंने आपको पहले बताया था कि मैंने वर्ब की तीनों फॉर्म की वीडियो डाल रखी हूँ, आप जाकर वो वीडियो को विजिट कर सकते हैं अगर आपको तीनों फॉर्म की नॉलेज ना हो तो। Past continuous tense, उसकी पहचान होती है रहा था, रही थी, रहे थे। ऐसे सेंटेंसेस में हेल्पिंग वर्ब के रूप में वॉज और वेर का यूज करते हैं और मेन वर्ब के रूप में हमेशा ही continuous tense में याद रखें, हमेशा ही मेन वर्ब के रूप में वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज करेंगे, मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी जोड़ेंगे। और हमेशा ही परफेक्ट tense में वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। इसे याद करके रख ले, चाहे वो present tense हो, past tense हो, future tense हो। अगर कंटिन्यूअस रहा तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म मेन वर्ब के रूप में यूज होता है, अगर परफेक्ट रहा तो वर्ब का थर्ड फॉर्म मेन वर्ब के रूप में यूज होता है। और हेल्पिंग वर्ब हमेशा ही tense के अकॉर्डिंग चेंज होता रहता है। Past perfect tense की पहचान क्या होती है? चुका था, लिया था, दिया था, ली थी और दी थी। इस तरह के सेंटेंसेस को अगर आपको देखने को मिले तो आप समझ जाइएगा कि वो Past perfect tense की बात कही गई है। और ऐसे सेंटेंसेस में हमेशा ही हैड का यूज करें हेल्पिंग वर्ब के रूप में और वर्ब का थर्ड फॉर्म हमेशा ही मेन वर्ब के रूप में यूज होगा। ठीक है, अगला जो फॉर्म है वह है Past perfect continuous tense. इसकी पहचान क्या होती है? से रहा था, मतलब कुछ काम चल रहा होगा past से और वो काम अभी तक खत्म हो चुका होगा, क्योंकि यहाँ पर था का बात किया गया था। अब मैंने जो पहले बताया था वो हो रहा था से रहा है। Present वाले tenses में मैंने बताया था से रहा है, मतलब कोई काम चल रहा था और वो अभी तक चल रहा था, लेकिन past tense में कोई काम चल रहा था और वो अभी खत्म हो चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पर था का यूज किया है। तो मतलब किसी भी सेंटेंस में आपको दिखने को मिल जाए कि से रहा था या फिर से रहे थे, तो आप समझ जाए वो Past perfect continuous tense है और वहां पर हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैड बीन का यूज करेंगे और मेन वर्ब के रूप में हमेशा ही वर्ब की फोर्थ फॉर्म की यूज करेंगे एंड सिंस और फोर का यूज वैसे ही करेंगे जैसे मैंने पहले बताया था। और एक और मैं आपको ट्रिक देना चाहती हूँ, एक और मैं आपको ट्रिक देना चाहती हूँ, इस tense का नाम क्या है?
Past perfect continuous tense, तो मतलब इस ये दो tense से मिलकर बना हुआ है, एक तो परफेक्ट tense से मिलकर बना हुआ है, एक continuous tense से मिलकर बना हुआ है। इसलिए हमेशा ही इसमें परफेक्ट tense का हेल्पिंग वर्ब को ले और continuous tense की मेन वर्ब को ले। सेम यही ट्रिक present में भी फॉलो होगा और future में भी फॉलो होगा। तो ये past के सभी फॉर्म्स को मैं स्टार्ट करने वाली हूँ। पहला फॉर्म होता है past indefinite tense. Past indefinite tense की क्या पहचान होती है? ता, था, लिया, ली या दी, इस तरह के से अगर सेंटेंस एंड होता है तो समझ जाएंगे कि वो past indefinite tense की बात कही गई है। तो यहाँ पर फॉर्म क्या हो जाएगा मेरा? स्ट्रक्चर हो जाएगा सब्जेक्ट, उसके साथ वर्ब की second form and then last में ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे। तो चलिए हम इसे सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। सीता गाना गाती थी। देखिए ती थी का यूज यहाँ पर किया गया है, मतलब ये past indefinite tense का सेंटेंस है। तो इसका फॉर्म स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए? सब्जेक्ट के साथ वर्ब की second form and then last में ऑब्जेक्ट अगर रहा तो। तो देखिए पहला सेंटेंस है सीता गाना गाती थी, तो सब्जेक्ट क्या है? सीता। सीता के साथ हमेशा वर्ब की यहाँ पे सेकेंड फॉर्म का यूज करेंगे क्योंकि ये past tense की बात कही गई है, past indefinite tense की बात कही गई है, इसलिए वर्ब की सेकेंड फॉर्म, सिंग का सेकेंड फॉर्म सैंग होता है। तो सीता सैंग, उसके बाद ऑब्जेक्ट का लगाना है। ऑब्जेक्ट क्या है? गाना। तो गाना को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? अ सॉन्ग। मतलब सीता गाना गाती थी, सीता सैंग अ सॉन्ग। अगला सेंटेंस है वह जाता था। देखिए जाता था, जाता था का यूज किया गया है तो मतलब ये past indefinite tense है। तो इसे हम कन्वर्ट करते हैं इंग्लिश में ही वेंट। वह कौन है? एक लड़का था, वह जाता था, तो वह ही के लिए यूज होता है। और जाना का सेकंड फॉर्म होता है went. Go went gone, go first form, went second form and gone third form होता है। तो मैंने सेकंड फॉर्म का यूज किया है वेंट, ही वेंट मतलब वह जाता था। अगला सेंटेंस है आप खेले। देखिए यहाँ पर ले का यूज किया गया है और ले का यूज होते ही ये past indefinite tense का सेंटेंस हो जाता है। इसका स्ट्रक्चर वही होगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे। तो सब्जेक्ट क्या होगा? आप। आपको इंग्लिश में बोलते हैं यू, और खेलना को बोलते हैं प्ले, और प्ले का सेकंड फॉर्म हो जाता है प्लेड। तो you played मतलब आप खेले, you played. अगला जो सेंटेंस है वह है आपने देखा। आपने देखा, तो ये देखिए लास्ट में देखा, खा का यूज किया गया है, तो इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे you watched. Watched second form होता है वॉच का, तो you watched हो जाएगा, आपने देखा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला फॉर्म है past continuous tense. इसकी पहचान क्या होती है? जैसे present continuous में होता था रहा है रही है, वैसे ही past में होता है रहा था रहे थे रही थी। इसका फॉर्म क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट, वहां पे मैंने एम इज आर का यूज किया था, यहाँ पर वॉज वेर का यूज करेंगे। जैसे कि वहां पे मैंने वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज किया था, यहाँ पे भी सेम वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज करेंगे। आइए इसे हम अच्छे से समझते हैं। जैसे कि अगर आपको बोलना है राम खा रहा था, ठीक है, रहा था, तो ये past continuous tense का सेंटेंस है। तो इसे मैं कन्वर्ट करती हूँ। तो सबसे पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट क्या है? राम। तो राम मैंने लिखा। उसके बाद वॉज वेर में से किसी एक का यूज, तो वॉज वेर में से किसी एक का use, Ram third person singular subject है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हमेशा ही वॉज का यूज करेंगे और वेर का यूज हमेशा प्लूरल के साथ करेंगे, आई, वी और यू के साथ करेंगे। तो यहाँ पर राम वॉज और खाना का फोर्थ फॉर्म होता है ईटिंग, ईट के साथ मैंने I N G लगा दिया तो फोर्थ फॉर्म हो गया है। तो राम वॉज ईटिंग मिस राम खा रहा था। अगला सेंटेंस है वह जा रहा था, इसे हम बोलेंगे he was going, he was going. अगला सेंटेंस है मैं खेल रहा था, तो I was playing. आप देख रहे थे, you were watching. अगला आता है past perfect tense. इसकी पहचान सेम present की तरह ही होगी, जैसे वहां पर हम चुका है चुकी है करते थे, वैसे ही यहाँ पर चुका था, चुकी थे, ली थी या फिर लिया था का यूज किया जाएगा। इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट हैड प्लस वर्ब का third form and then last में ऑब्जेक्ट। तो चलिए इसे भी हम हिंदी और इंग्लिश में कन्वर्ट करके देखते हैं। रिया खा चुकी थी, चुकी थी यहाँ पे यूज किया गया है, मतलब ये past perfect tense का सेंटेंस है। तो इसे कैसे बनाएंगे? सबसे पहले सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट मेरी क्या है? रिया। उसके बाद हैड का यूज करना है। यहाँ पर मुझे कुछ भी सोचने का जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हैड का ही यूज करना है। उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म, ईट का थर्ड फॉर्म होता है eaten, eat ate eaten, eat first form, ate second form and third form होता है इटेन। तो रिया हैड इटेन मतलब रिया खा चुकी थी। अगला जो सेंटेंस है वह है वह जा चुका था। चुका था का यूज किया गया है, मतलब past perfect tense है। यहाँ पे मेरा सेंटेंस बनके तैयार होता है ही हैड गोन, वह जा चुका था, ही हैड गोन। अगला सेंटेंस है मैं खेल लिया था, या था का यूज किया गया है, तो यहाँ पर ये past perfect tense हो जाएगा। तो इसे मैं इंग्लिश में कैसे बोलूंगी? I had played, I had played, मैं खेल लिया था। अगला सेंटेंस है आपने किताब ले ली थी, ली थी का यूज किया गया है, मतलब ये भी एक past perfect tense का सेंटेंस है। तो इसे मैं कैसे बोलूंगी? You had taken the book, you had taken the book. I hope कि आपको यहाँ तक की वीडियो काफी अच्छी लगी हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है वह है past perfect continuous tense. इसकी पहचान क्या होती है? से रहा था या से रही थे। सेम जैसे हमने पढ़ा था present में से रही है या से रहे हैं, वैसे ही यहाँ हो जाएगा से रहा था या से रही है। इसका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? सब्जेक्ट, उसके बाद हैड बीन का यूज किया जाएगा और then जैसे हम उसमें वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज करते थे, इसमें भी वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज करेंगे। उसके बाद सिंस और फोर में से किसी एक का यूज करेंगे। सिंस का यूज वहां करेंगे जहां मेरा टाइम फिक्स हो और फोर का यूज वहां करेंगे जब मुझे पता नहीं कि वो टाइम कब से बताया जा रहा है, तो वहां पे मैं फोर का यूज करूंगी। और ये हमेशा याद रखें, ये परफेक्ट और कंटिन्यूअस दोनों से मिलकर बना है, इसलिए परफेक्ट का हैड का यूज किया गया है और कंटिन्यूअस का वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज किया गया है, इसलिए इसका नाम पड़ता है past perfect continuous tense. चलिए इसे सेंटेंस के थ्रू समझते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले वाले present perfect continuous tense में बताया था, कि आज शाम से बादल गरज रहे हैं, लेकिन यहाँ पे सेंटेंस को मैंने चेंज करके क्या लिख दिया है, आज शाम से बादल गरज रहे थे। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे द क्लाउड्स हैड बीन। देखिए सब्जेक्ट के साथ हैड लगाना है, उसके बाद बीन लगाना है, इसलिए मैंने सब्जेक्ट के साथ हैड लगाया है, देन बीन का यूज़ किया है। उसके बाद गरजना को थंडरिंग बोला जाता है, मैंने आपको पहले बताया था। उसके बाद सिंस और फोर में से किसी एक का यूज़, और यहाँ पे मुझे टाइम पता है, फिक्स पता है कि ये इवनिंग का ही बात कहा जा रहा है, इसलिए मैंने सिंस का यूज़ किया है। तो मेरा सेंटेंस क्या बनता है, the clouds had been thundering since this evening. तो देखिए वहाँ पे मैंने हैड का यूज़ नहीं किया था, यहाँ पे मैंने हैड का यूज़ किया है क्योंकि ये past tense का सेंटेंस है। वैसे ही अगला सेंटेंस है, नल दो घंटे से चल रहा था। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे the tap had been running for two hours. The tap had been running for two hours. I hope कि आपको past perfect continuous tense अच्छे से समझ में आई हो। तो हम आगे बढ़ते हैं। अब आती है future tense की बारी। सबसे पहले future indefinite tense, जिसकी पहचान होती है गा गे गी, और इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में विल का यूज करेंगे और मेन वर्ब के रूप में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की यूज करेंगे। नेक्स्ट आता है future continuous tense, जिसकी पहचान होती है रहा होगा, रहे होंगे। इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में विल बी का यूज करते हैं, मेन वर्ब के रूप में वर्ब का फोर्थ फॉर्म मतलब वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाना है। नेक्स्ट है future perfect tense. इसकी पहचान क्या होती है? इसकी पहचान होती है चुका होगा या लिया होगा। ऐसे में हमेशा ही हेल्पिंग वर्ब के रूप में विल हैव का यूज करेंगे और मेन वर्ब के रूप में वर्ब का थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट आता है future perfect continuous tense. इसमें भी कोई काम होने की बात हो रही होगी और वो काम future में होता रहेगा क्योंकि ये future tense है। present में मैंने क्या बताया था कि वो काम हो रहा होगा, अभी तक चल रहा होगा। past में मैंने बताया था वो काम हो रहा था और वो काम जस्ट अभी खत्म हुआ। और future में बता रही हूँ कि वो काम चल रहा था कभी से और अभी वो आगे और काम चलता ही रहेगा क्योंकि ये future की भी बात करेगा। ठीक है, तो पहचान क्या होती है, से रहा होगा या से रही होगी। ऐसे में हेल्पिंग वर्ब के रूप में विल हैव बीन का यूज करते हैं और हमेशा ही वर्ब की फोर्थ फॉर्म की यूज करते हैं और सिंस और फोर में से किसी एक का यूज करेंगे। यहाँ पर परफेक्ट के लिए हैव बीन के यूज किए हैं और continuous tense का भी नाम है इसमें, इसलिए वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज किया गया है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। अब बारी आती है future indefinite tense की, जिसकी पहचान है क्या होती है, मैंने बताया था गा गे गी, इनमें से किसी एक का भी यूज किया रहेगा, मतलब ये future indefinite tense होता है। इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट विल प्लस वर्ब का first form and then last में ऑब्जेक्ट अगर रहा तो। ठीक है, तो सेंटेंस कुछ इस प्रकार है, वह गाना गाएगी। तो यहाँ पे गी का यूज किया गया है, तो मतलब हम सेंटेंस में बताने वाले हैं सब्जेक्ट, उसके बाद विल, देन हम यूज करेंगे वर्ब का first form and then last में ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे। तो वह गाना गाएगी, तो she will sing a song.
She will sing a song, उसे हम बोलेंगे वह गाना गाएगी। देखिए मैंने यहाँ पे सब्जेक्ट का यूज़ किया है, उसके बाद विल का, देन वर्ब का first form and then last में ऑब्जेक्ट का यूज़ किया गया है। नेक्स्ट सेंटेंस जो है वह है वह जाएगा। देखिए लास्ट में गा का यूज़ किया गया है, मतलब ये future tense है। तो यहाँ पर मुझे मेरा सेंटेंस बनता है he will go. He will go मतलब वह जाएगा। अगला सेंटेंस है मैं खेलूंगा। खेलूंगा का यूज़ किया गया, गा का, तो ये future indefinite tense है। तो ये कुछ इस प्रकार से बनकर रेडी होगा, आई विल प्ले। तो हो जाता है मैं खेलूंगा, आई विल प्ले। अगला सेंटेंस जो है वह है आप देखेंगे। आप देखेंगे को इंग्लिश में बोलेंगे you will watch. You will watch, गे का यूज़ किया गया है इसलिए यहाँ पर विल का यूज़ किया गया है। यू विल वॉच मीन्स आप देखेंगे। अगला जो tense है वह है future continuous tense. इसकी पहचान क्या होती है? रहा है या फिर रहे हैं। ऐसे सेंटेंसेस रहेंगे तो हम समझ जाएंगे कि ये future continuous tense है। इस प्रकार के सेंटेंसेस में हमेशा ही सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा, देन विल बी का यूज किया जाएगा एंड देन लास्ट में वर्ब का फोर्थ फॉर्म, मतलब वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाएंगे। ठीक है, चलिए इसे हम इंग्लिश में कन्वर्ट करते हैं। टीना पढ़ रही होगी। देखिए यहाँ पे रही होगी का यूज किया गया है, मतलब ये future continuous tense है। तो इसमें सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, देन उसके बाद विल बी का यूज करेंगे एंड देन लास्ट में वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज करूंगी। चलिए देखते हैं। टीना यहाँ पर सब्जेक्ट है तो मैंने लिखा टीना, उसके बाद मुझे विल भी लगाना है तो मैंने विल भी लगाया है। देन लास्ट में मुझे वर्ब की फोर्थ फॉर्म लगानी है, तो स्टडी, पढ़ना को हम क्या बोलते हैं? स्टडी। तो स्टडी का फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगा? स्टडिंग। तो मेरा सेंटेंस बनता है टीना विल स्टडिंग। अगला जो सेंटेंस है वह है वह जा रहा होगा। इसे हम इंग्लिश में बोलेंगे he will be going. He will be going. मैं खेल रहा हूँगा, I will be playing. I will be playing. आप देख रहे होंगे, you will be watching. You will be watching. तो यहाँ पर मैंने सभी सेंटेंसेस में वर्ब की फोर्थ फॉर्म का यूज़ किया है, सब में आईएनजी लगा हुआ है, मतलब ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज़ किया गया है। और मैंने कहा था कि कंटिन्यूअस सेंटेंसेस में हमेशा ही वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज़ करें। अगला जो tense है वह है future perfect tense. इसकी पहचान क्या होती है? चुका होगा या लिया होगा। ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए हमेशा ही सबसे पहले सब्जेक्ट देन विल हैव का यूज़ करेंगे, देन वर्ब की third form and then last में ऑब्जेक्ट का यूज़ करेंगे। तो देखते हैं इसे कन्वर्ट करके। टीना पढ़ चुकी होगी। देखिए यहाँ पे चुकी होगी का यूज़ किया गया है तो ये future perfect tense है। तो इसे कुछ इस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद will have and then verb की थर्ड फॉर्म का यूज करेंगे। तो Tina will have studied. Tina will have studied means Tina पढ़ चुकी होगी। अगला जो सेंटेंस है वह है वह जा चुका होगा, चुका होगा। तो ये future perfect tense है। He will have gone. He will have gone.
मैं खेल चुका हूँगा, I will have played, I will have played. आप किताब ले लिए होंगे, तो you will have taken the book, you will have taken the book. तो लास्ट tense है future perfect continuous tense. देखिए यहाँ पे परफेक्ट भी है, कंटिन्यूअस भी है, मतलब कुछ जो है वो परफेक्ट से यूज होगा और कुछ कंटिन्यूअस से भी यूज किया जाएगा। तो उस सेंटेंस को कैसे पहचानेंगे? अगर उस सेंटेंस में रहेगा से रहा होगा, से रहे होंगे, तो हम समझ जाएंगे future perfect continuous tense है। ऐसे सेंटेंसेस को बनाने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे सब्जेक्ट, उसके बाद will have, then been का यूज़ करेंगे, उसके बाद वर्ब का फोर्थ फॉर्म का यूज़ करेंगे एंड then last में सिंस और फोर में से किसी एक का यूज़ करेंगे। तो चलिए सेंटेंस को हम कन्वर्ट करते हैं। शाम से बादल गरज रहे होंगे, देखिए यहाँ पे रहे होंगे का यूज़ किया गया है, तो इसे मैं कैसे कन्वर्ट करती हूँ आप उसे देखें। सबसे पहले मैं सब्जेक्ट लिखूंगी, उसके बाद will have been का यूज़ करूंगी स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग, उसके बाद वर्ब की फोर्थ फॉर्म मतलब थंडरिंग का यूज़ करूंगी, देन सिंस और फोर में से किसी एक का यूज़। यहाँ पे मुझे पता है इवनिंग एक फिक्स टाइम है, इसलिए मैंने यहाँ पर सिंस का यूज़ किया है। तो यहाँ पे मेरा स्ट्रक्चर क्या बनता है, कुछ इस प्रकार से रेडी होता है। The clouds will have been thundering since evening, the clouds will have been thundering since morning. तो यहाँ पर मेरा सेंटेंस बन के रेडी होता है, the clouds will have been thundering since evening. अगला सेंटेंस है नल दो घंटे से चल रहा होगा। देखिए यहाँ पे रहा होगा का यूज किया गया है और से चल रहा होगा, और कोई काम चल रहा है और कंटिन्यू चलता जाएगा future में, तो ऐसा tense होता है future perfect continuous tense. तो सबसे पहले मैं सब्जेक्ट लगाऊंगी, उसके बाद will have been का यूज करूंगी, उसके बाद वर्ब का fourth form and then last में फोर और सिंस में से किसी एक का यूज करूंगी। तो सेंटेंस कुछ इस प्रकार से रेडी होगा, the tap will have been running for the two hours, the tap will have been running for two hours. I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। मैंने अपनी पूरी कोशिश की है कि मैं आप तक अपनी बातों को समझा सकूं चार्ट के थ्रू। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आप लोगों के लिए एक पोस्ट कर दूंगी, आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में करना है और ये भी बताना है कि वो किस tense का सेंटेंस है।